आज मैं आप लोगों को बताऊंगी boat neck blouse, जिसमें का फ्रंट और बैक दोनों ही boat neck में होने वाला है और स्पेशली इसमें जो है फ्रंट साइड में, boat neck में फ्रंट साइड में जो है हुक बनने वाला है। तो वीडियो का एंड तक देखिए, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो है और बहुत ही ट्रेंडी blouse है ये। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको अस्तर को हाफ फोल्ड कर लेना है, उसके बाद नीचे साइड को एक बार स्ट्रेट कर लेना है ताकि फैब्रिक जो है सीधा हो जाए। इस वजह से आपको स्ट्रेट करके इसे कट कर लेना है जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको। उसके बाद जो है यहाँ पर मैं 32 Inches चेस्ट के लिए बना रही हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे उसका चौथा भाग लेंगे 8 Inches और 1.5 इंच का मार्जिन लेकर के यहाँ पर टोटल 9.5 इंच पर मार्क कर लेंगे और 9.5 इंच पर मार्क करके इस तरीके से स्क्वायर, स्क्वायर का शेप बनाएंगे हम। तो इस तरीके से 9.5 इंच पर मार्क कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर मैं blouse का लेंथ जो है 13 इंच रखने वाली हूँ, तो यहाँ पर मैं 14 इंच पर मार्क करूँगी। तो 14 इंच पर इस तरीके से आपको ही मार्क कर लेना है और इसे इस तरीके से मार्क करके स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेना है। स्केल की सहायता से इस तरीके से स्क्वायर शेप बना लें और जो 9.5 इंच वाला जो विड्थ है और 14 इंच का जो लेंथ है उसमें आपको इस तरीके से मिला लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर लेना है शोल्डर। तो शोल्डर यहाँ पर मैं लूँगी 6.2 Inches, आप 6 Inches भी ले सकते हो, बट यहाँ पर खिंचाव आ जाता है हल्का फुल्का, इस वजह से मैं यहाँ पर 6.2 Inches ले रही हूँ। शोल्डर और आर्म होल को दोनों ही 6.2 Inches पर मार्क कर लेंगे और इसे इस तरीके से स्क्वायर शेप का, स्क्वायर का शेप दे देंगे। तो इस तरीके से आपको स्क्वायर शेप दे देना है। उसके बाद जो है बैक आर्म होल के जो राउंड का शेप देते हैं हम 1.5 इंच का, वही आपको शेप दे देना है और इसे इस तरीके से राउंड का शेप लगा लेना है। उसके बाद यहाँ पर नेक विड्थ यहाँ पर 3.5 इंच का ले रही हूँ मैं और इसमें का जो डीपनेस है बैक नेक का वो ले रही हूँ 4 Inches पर। और इस तरीके से आपको स्क्वायर शेप बना लेना है और इसे कर्व का शेप दे देना है। और यहाँ पर शोल्डर में हाफ इंच का डाउन दे देना है। उसके बाद जो है आपको सीधे इसे कट कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे कट हो चुका है। अब हम फ्रंट पार्ट को, अ, इस तरीके से हाफ फोल्ड करेंगे। कम से कम 12 इंच का आपको इस तरीके से हाफ फोल्ड कर लेना है। उसके बाद जो है आपको हाफ इंच का, जो कि हम फ्रंट हुक बनाने वाले हैं, तो इसलिए आपको हाफ इंच का इस तरीके से मार्किंग कर लेना है ताकि हम इसे, अ, फ्रंट हुक बना सकें। तो फ्रंट हुक के लिए हाफ इंच का मार्किंग करके आपको इसे स्ट्रेट लाइन में ड्रॉ कर लेना है।
उसके बाद जो है जो बैक पार्ट हमने कट करा था उसको आपको इस तरीके से प्लेस कर देना है इसमें और इसके चारों तरफ आपको मार्किंग कर देनी है इस तरीके से। जो आर्म होल में मार्किंग करनी है और नीचे जो लेंथ एरिया था उसमें आपको मार्किंग करके इस तरीके से शेप दे देना है। उसके बाद जो है यहाँ पर जो हमने आर्म होल में मार्किंग करा था वहाँ पर इस तरीके से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करके स्क्वायर शेप बना लेना है। उसके बाद जो है नीचे साइड जो हमने लेंथ में मार्किंग किया था उसमें एक इंच बढ़ा करके मार्किंग कर देना है, क्योंकि फ्रंट साइड में एक इंच लंबा हम रखते हैं इस वजह से। उसके बाद जो है यहाँ पर हम नेक विड्थ को देख लेंगे एक बार, तो यहाँ पर एग्जैक्ट साढ़े तीन इंच आ रहा है। उसके बाद नेक लेंथ यहाँ पर मैं लूँगी साढ़े पाँच इंच का। तो यहाँ पर फ्रंट नेक के लिए जो लेंथ ले रही हूँ साढ़े पाँच इंच का ले रही हूँ, आप कम भी रख सकते हैं, बट यहाँ पर हुक जो है कम लगेगा इस वजह से मैं यहाँ पर साढ़े पाँच इंच पर मार्क कर रही हूँ। तो इस तरीके से मार्क करके स्क्वायर शेप दे देना है आपको और यहाँ पर डेढ़ इंच का राउंड शेप दे देना है। जब भी आप चौड़ा विड्थ रखते हैं तो डेढ़ इंच का राउंड शेप दें। उसके बाद यहाँ पर आर्म होल में इसका सेंटर निकालना है और सेंटर निकालने के बाद आपको हाफ इंच अंदर की तरफ मार्क करना है यहाँ पर, और वन इंच का जो फ्रंट आर्म होल में जो शेप देते हैं वो शेप दे देना है आपको यहाँ पर फ्रंट आर्म होल के लिए। तो इस तरीके से आपको शेप दे देना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे और कुछ नहीं करना है। सबसे पहले तो यहाँ पे जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको आपको कट कर लेना है ताकि आपको अच्छे से इस तरीके से समझ में आए कि कि कहाँ पर क्या मार्किंग हो रही है। तो उसको आपको एक बार इस तरीके से कट करके मैं दिखा देती हूँ। तो यहाँ पर मैं सभी पार्ट सभी तरफ को कट कर ले रही हूँ यहाँ पे। उसके बाद सिंपली आपको क्या करना है, अब सीधे आपको बस्ट पॉइंट की मार्किंग करनी है। तो 32 inches के लिए यहाँ पर बस्ट पॉइंट जो है मैं टेन इंचेस पर ले रही हूँ। टेन इंचेस पर आपको बस्ट पॉइंट की मार्किंग कर लेनी है। उसके बाद जो है चेस्ट का दसवां भाग लेना है थ्री पॉइंट टू इंचेस, उसमें हाफ इंच और ले लेना है क्योंकि सिलाई के लिए मार्जिन चला जाता है। तो यहाँ पे थ्री पॉइंट सेवन इंचेस पर टोटल मार्किंग कर लेनी है आपको ऊपर और नीचे। तो थ्री पॉइंट सेवन इंचेस पर मार्क करके स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेना है। उसके बाद शोल्डर से पाँच इंच पर इस तरीके से मार्किंग करना है। उसके बाद आपको इसे कर्व शेप दे देना है। तो इस तरीके से आपको कर्व शेप दे देना है। उसके बाद यहाँ पर जो है मैं दो इंच का डार्ट बनाने वाली हूँ फ्रंट साइड के लिए, या आप चाहें तो डेढ़ इंच भी रख सकते हैं, बट हैवी बस्ट है इस वजह से मैं यहाँ पर दो इंच रख रही हूँ और इस तरीके से दो इंच पर मार्क करके हल्का सा कर्व शेप दे दूँगी।
तो इस तरीके से आपको शेप दे देना है। उसके बाद उसके बाद आपको चेस्ट का मार्किंग करना है। तो चेस्ट यहाँ पर हो जाएगा एट इंचेस और वन इंच का जो सिलाई के लिए चला जाएगा उसके लिए और डेढ़ इंच का मार्जिन रख करके हम यहाँ पर मार्किंग कर लेंगे। अब यहाँ पर जो है कमर जो है अट्ठाईस इंच है तो यहाँ पर चौथा भाग हो जाएगा सेवन इंचेस, दो इंच का हो जाएगा यहाँ पर डॉट डॉट को कवर करने के लिए दो इंच लेंगे हम, आधा इंच और लेंगे क्योंकि कर्व साइड जो है आधा इंच और चला जाता है सिलाई के में, इस वजह से आधा इंच और लेंगे और डेढ़ इंच का मार्जिन ले लेंगे। तो इस तरीके से आपको मार्जिन टू मार्जिन लाइन मिला लेना है। तो इस तरीके से देखिए मार्जिन वाला लाइन हमने ड्रॉ कर लिया है। उसके बाद जो है जहाँ पे हमने मार्किंग करा था वहाँ पर इस तरीके से ट्रायंगल में शेप करेंगे। हम नीचे साइड एक्स्ट्रा फैब्रिक इसलिए लेते हैं क्योंकि जब डार्ट बनता है तो फैब्रिक ऊपर चढ़ता है, इस वजह से हम यहाँ पर एक्स्ट्रा फैब्रिक लेते हैं ताकि डार्ट बने तब भी ये परफेक्ट सीधा शेप में आए, इस वजह से हम यहाँ पर लेते हैं। तो इस तरीके से आपको कटिंग कर लेना है सभी तरफ को। तो इस तरीके से देखिए हमने यहाँ पर कटिंग कर ली है और इस तरीके से हमने अस्तर को फोर फोल्ड कर लिया है। उसके बाद साढ़े तेरह इंच का यहाँ पे लेंथ ले लिया है और इसका जो विड्थ है वो एट इंचेस का है। तो यहाँ पर एक साइड में आपको थ्री इंच पर मार्किंग करनी है कर्व देने के लिए, तो थ्री इंच पर आपको मार्किंग कर लेनी है। उसके बाद जो है बाहाँ की जो मोहरी है वो फाइव इंचेस है, तो यहाँ पे और यहाँ पर सिक्स इंचेस पर मार्क करेंगे यहाँ मोहरी के पास और इसके बाद इसको कर्व शेप दे देंगे और इसे ट्रायंगल में इस तरीके से शेप दे देंगे और यहाँ पर डेढ़ इंच का मार्जिन दे देंगे। तो इस तरीके से आपको शेप दे देना है। उसके बाद आपको इसे कट कर लेना है जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको। यहाँ पे देखिए हमने कट कर लिया है और यहाँ पे लेंथ छोटा हो रहा था, मैं एक्स्ट्रा फैब्रिक जॉइंट करके लंबा कर लिया। उसके बाद सेंटर में एक छोटा सा कट लगा लेना है। उसके बाद इसे सीधा करके फ्रंट आर्म होल के लिए मार्किंग कर देनी है। उसके बाद आपको इस तरीके से शेप दे देना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रंट आर्म होल की भी मार्किंग हो चुकी है। अब सभी पार्ट्स को जो है मेन फैब्रिक में आपको एज इट इज़ कट कर लेना है और कुछ नहीं करना है आपको। यहाँ पर देखिए हमने भी बैक पार्ट में भी अस्तर को कट कर लिया है यहाँ पे इस तरीके से, और यहाँ पर काज पट्टी करके कट कर लिया है और सभी पार्ट्स को मेन फैब्रिक में कट कर लिया है। उसके बाद देखिए ये फ्रंट पार्ट है, तो फ्रंट पार्ट को यहाँ पे सीधा रखूँगी मैं और सीधा रखने के बाद उसके ऊपर मैं अस्तर रखूँगी। मैं यहाँ पर अलग से पाइपिंग नहीं यूज़ कर रही हूँ, इस वजह से यहाँ पे अस्तर के साथ ही नेक का डिज़ाइन यहाँ पर मैं क्रिएट करूँगी। तो यहाँ पे सीधे आपको इस तरीके से अस्तर को जॉइंट कर लेना है। उसके बाद जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे आपको कट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे छोटे छोटे नोचेस लगा लेने हैं। छोटे छोटे नोचेस लगाने के बाद सेंटर से आपको एक बार और सिलाई करनी है।
क्योंकि बीच में सिलाई करने से अच्छे से फिनिशिंग आती है, इस वजह से सेंटर में आपको और सिलाई करनी है। उसके बाद जो है इसे पलट लेना है और पलटने के बाद एक बार और ऊपर से आपको इसे इसकी सिलाई कर देनी है फिनिशिंग के लिए। तो इस टेक्निक से अगर आप बनाएंगे तो आपको अलग से पाइपिंग लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपका blouse का नेक एरिया इजी वे में ये क्रिएट हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ये हमने क्रिएट कर लिया है। उसके बाद जो है सभी तरफ को एक बार मेन फैब्रिक और अस्तर करके आपको जॉइंट कर लेना है। तो यहाँ पे मेन फैब्रिक और अस्तर को चिपका लेना है। तो देखिए हमने यहाँ पर अस्तर और मेन फैब्रिक को चिपका लिया है और एक्स्ट्रा फैब्रिक था उसको आप यहाँ पे कट कर लिया है। तो यहाँ पे देखिए एक्स्ट्रा फैब्रिक को हमने कट कर लिया। उसके बाद जो है जो princess cut blouse का जो साइड पार्ट होता है उसको भी यहाँ पर हमने जॉइंट कर लिया है अस्तर और मेन फैब्रिक के साथ, और एक्स्ट्रा फैब्रिक था उसको कट कर लिया है। उसके बाद जो है इसे चिपकाएंगे मेन फैब्रिक फ्रंट साइड के साथ। तो यहाँ पे नीचे साइड से आपको इसकी सिलाई करनी है। तो यहाँ पे देखिए नीचे साइड से आपको इस तरीके से फिनिशिंग के साथ सिलाई करनी है। और यहाँ पर देखिए आर्म होल में हल्का फुल्का इधर ऊपर नीचे हो जाता है तो उसको फिनिशिंग के साथ आपको कट कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए हमने एक बार सिलाई कर ली है यहाँ पे, और यहाँ पर फैब्रिक ना निकले उसमें का रेशा, इसके लिए यहाँ पर जो कॉर्नर में जहाँ पे हमने स्टिच किया है, जो मार्जिन एरिया बचा हुआ है वहाँ पर किनारे में एक बार और सिलाई लगा लेनी है, क्योंकि इस तरीके से सिलाई लगाने से ये होता है कि जो रेशा वगैरह है वो नहीं निकलता है। तो यहाँ पे इस तरह की सिलाई कर लेनी है। उसके बाद यहाँ पर देखिए अच्छे से शेप दे देना है। तो यहाँ पे आर्म होल में भी हमने शेप दे दिया है। उसके बाद यहाँ पर princess cut blouse के ऊपर में एक बार फिनिशिंग के लिए सिलाई लगा लें, इससे क्या होगा कि आ, कफ में अच्छी फिनिशिंग आएगी। देखिए यहाँ पे, और यहाँ पर बैक पार्ट को इस तरीके से मेन फैब्रिक को सीधा रखेंगे, उसके ऊपर में अस्तर को रख करके इसको सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पे नीचे साइड सिलाई लगाऊंगी मैं और नेक एरिया में सिलाई लगाऊंगी, बिकॉज मैं अलग से यहाँ पे पाइपिंग यूज़ नहीं कर रही हूँ, तो अस्तर के साथ ही इसे पलट पलट लूँगी। तो यहाँ पे इस तरीके से मेन फैब्रिक के साथ आपको चिपका लेना है, एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लेना है। उसके बाद जो है छोटे छोटे नोचेस लगा लेनी है नेक एरिया में, और नीचे साइड में भी आपको छोटे छोटे नोचेस लगा लेने हैं। और नोचेस लगाने के बाद इसे पलट लेना है, और पलटने के बाद जो है ऊपर में आपको सिलाई लगा लेनी है। जो नेक एरिया बना हुआ है वहाँ पर भी आपको सिलाई लगा लेनी है, और नीचे साइड जो है जो हमने आ, आ, नीचे साइड भी पलट करके स्टिच किया है वहाँ पर भी आपको यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पे देखिए फिनिशिंग के साथ आपको यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। उसके बाद देखिए उसके बाद आपको यहाँ पर बैक डार्ट बना लेना है। तो यहाँ पे देखिए हमने फ्रंट पार्ट को बहुत ही फिनिशिंग के साथ यहाँ पर रेडी कर लिया है। दोनों पार्ट्स को नीचे साइड को भी पट्टी के साथ लॉक कर दिया है और यहाँ पर कांच पट्टी वगैरह जो है यहाँ पे हमने लगा करके कांच और हुक पट्टी होती है उसको यहाँ पे लगा लिया है यहाँ पे। और इस तरीके से देखिए फाइनल लुक बहुत ही फिनिशिंग के साथ बन गया है। और यहाँ पे बैक पार्ट में हमने बैक डार्ट यहाँ पे बना लिया है। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमने इसकी stitching कर ली है। उसके बाद हम यहाँ पर शोल्डर जॉइंट करेंगे, उसके बाद स्लीव जॉइंट करके मेन जॉइंट कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए blouse का फाइनल लुक और यहाँ पे देखिए फ्रंट और बैक बहुत ही फिनिशिंग के साथ यहाँ पर रेडी हो चुका है। मैं यहाँ पर अंदर साइड को भी खोल के दिखा देती हूँ। बहुत ही फिनिशिंग के साथ ये बना हुआ है। देखिए आप, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। And thank you so much for watching this video.